Hello everyone, welcome to vocational education. आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो टॉपिक है Integrated pest management, यानी कि एकीकृत नाशीजीव प्रबंधन। तो चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं what is IPM. Integrated pest management आखिर है क्या? एकीकृत नाशीजीव प्रबंधन नाशीजीवों को नियंत्रित करने के लिए एक ऐसी विधि है जिसमें हम अनेक विधियों का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम नाशीजीवों की जो पॉपुलेशन है, उसकी जनसंख्या है, उसे हम बेहद कम कर सके। हमारा उद्देश्य नाशीजीवों की जनसंख्या को इतने कम बनाए रखना है ताकि वो हमारी फसलों को आर्थिक नुकसान ना पहुंचा सके। अब हम बात करते हैं according to US Food Protection Quality Act 1998, integrated pest management is a sustainable approach to manage pests by combining biological, cultural, physical and chemical tools in a way that minimizes economic, health and environmental risks. यानी कि अगर हम सरल भाषा में बात करते हैं तो एकीकृत नाशीजीव प्रबंधन नाशीजीवों को नियंत्रित करने की एक ऐसी विधि है जिसमें हम अनेक विधियों को इस्तेमाल करके नाशीजीवों को नियंत्रित कर सकते हैं। नाशीजीवों को हम इस तरह से नियंत्रित कर सकते हैं ताकि पर्यावरण पर उसका कम से कम दुष्प्रभाव पड़े। हमने अभी तक बात की नाशीजीवों की, पर हमें सबसे पहले ये जानना होगा, ये समझना होगा कि नाशीजीव होते क्या हैं, हम किन जीवों को नाशीजीवों की कैटेगरी में डाल सकते हैं। तो नाशीजीव वो कोई भी जीव हो सकता है जो हमारी फसल के उत्पादन को कम कर सकता है। नाशीजीव कीटों के अलावा पैथोजेंस हो सकते हैं, कोई बीमारी हो सकती है, कोई खरपतवार हो सकते हैं या फिर कोई rodents हो सकते हैं जैसे चूहे या फिर कोई भी और जानवर जो हमारी फसलों को नुकसान पहुंचाता है, उन्हें हम PEST कहते हैं। As you can see in the pictures, इसमें पैडी के कुछ PEST दिखाए हुए हैं। पैडी के PEST हैं, इंसेक्ट्स हैं, बहुत सारे कीट हैं जो पैडी फील्ड को या पैडी क्रॉप को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। फिर weeds हैं, खरपतवार, birds हैं, वो भी आपकी पैडी फील्ड्स को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। इसके अलावा रैट्स हैं, चूहे, जो कि होल्स बनाते हैं मिट्टी में, जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होती है, प्लांट्स अपरूट हो जाते हैं, उसके बीज को वो खा जाते हैं। इसके अलावा स्नेल्स, बिकॉज जो राइस है वो मॉइस्ट कंडीशन में उगता है तो स्नेल्स उस पर अटैक कर सकती हैं और बहुत नुकसान पहुंचाती हैं। और लास्ट में पैथोजेंस, ऐसे जीव जो कि डिजीज़ फैलाते हैं, डिजीज़ कॉज करते हैं, वो भी एक तरह के पेस्ट हैं। तो ये तो बात थी नाशी जीवों की। अब हमें इन नाशी जीवों को इफ़ेक्टिवली कंट्रोल करने के लिए कुछ प्रिंसिपल्स को फॉलो करना होगा, कुछ सिद्धांत को फॉलो करना होगा। तो हम देखते हैं, हमारा सबसे पहला प्रिंसिपल है आइडेंटिफिकेशन ऑफ द पेस्ट. हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि हमारी फसल को नुकसान पहुंचाने वाला कौन सा पेस्ट है, वो किस श्रेणी में आता है, क्या वो इंसेक्ट है, वीड है या कोई रोडेंट है या कोई और। उसके बाद हमें जो हमारा नेक्स्ट प्रिंसिपल है उसे फॉलो करना है, जो है नेचुरल मोर्टेलिटी फैक्टर, यानी कि जो हमारे नाशी जीव हैं हमें उनके प्राकृतिक शत्रुओं के बारे में जानना होगा। हमें जानना होगा कि ऐसी कौन सी कंडीशंस हैं जिस कंडीशंस में हम इन नाशी जीवों को मार सकते हैं या वो अपने आप उन एनवायरनमेंट में अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, ताकि हम हमारी फील्ड में उनके लिए ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकें जो कि उनके लिए अनफेवरेबल है, जिसमें वो ज़्यादा टाइम तक सर्वाइव ना कर सकें। तो चलिए हम इन प्रिंसिपल्स को अच्छे से कैसे यूज़ कर सकते हैं उसके लिए हम देखते हैं डिफरेंट IPM control methods, यानी कि हमारे इंसेक्ट पेस्ट को कंट्रोल करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके जो हैं हम अभी उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे जो सेफेस्ट मेथड है वो है कल्चरल मेथड, उसके बाद आता है फिज़िकल या फिर mechanical method, third is biological method and last one is chemical method. As you can see in the pictures, जो लास्ट स्लैब है वो ग्रीन कलर का है, मीन्स जो कल्चरल मेथड है वो with respect to environmental health वो बहुत सेफ मेथड है, जबकि जो लास्ट मेथड है केमिकल मेथड वो थोड़ा सा एनवायरनमेंट के लिए टॉक्सिसिटी क्रिएट कर देता है, वो with respect to environmental health little bit risky step है। तो हम इस वीडियो में सारे स्टेप्स के बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कल्चरल मेथड की। कल्चरल मेथड नाशी जीवों को नियंत्रित करने का एक निवारक तरीका है, जिसमें हम ऐसी प्रथाओं का इस्तेमाल करेंगे जिससे हम नाशी जीवों को पनपने से रोक सकें। तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम नाशी जीवों को अवॉइड कर सकें, उन्हें रोक सकें। तो सबसे पहला तरीका है सिलेक्शन ऑफ हेल्दी सीड्स और रेसिस्टेंट या फिर टॉलरेंट वेराइटीज़। हमें प्रतिरोधी किस्मों का इस्तेमाल करना है और एक हेल्दी स्वस्थ बीज का इस्तेमाल करना है जिससे कोई उसमें बीमारी जो है वो ना आ पाए। इसके अलावा हमें हेल्दी नर्सरी, हमें नर्सरी बहुत अच्छे से तैयार करनी है जिसमें हमें उन्हें बचाना है चूहों से, rodents से। इसके अलावा हमें जो टाइमली सोइंग है या प्लांटिंग है वो प्रैक्टिस करना है। हमें जो हमारी बिजाई का समय है उसे बिल्कुल सटीक होना चाहिए, क्योंकि अगर वो देर हो जाती है उसमें तो हो सकता है कि जो कीटों का प्रभाव है, कीटों का आक्रमण है वो बढ़ जाए। हमें हमेशा ध्यान रखना है कि जो हमारी फील्ड है, हमारा खेत है वो एकदम से साफ़ है, उसमें पुराने जो हमारी फ़सल है उसके कोई अवशेष ना रह जाएँ। के अलावा हमें हमेशा बैलेंस्ड फर्टिलाइज़र्स का इस्तेमाल करना चाहिए। मीन्स हमें उतने ही उर्वरक खेत में इस्तेमाल करने चाहिए जितना कि फ़सल को ज़रूरी है, क्योंकि इससे क्या हो सकता है कि बहुत सारे खरपतवार जो हैं वो उग सकते हैं और आपको पता ही है कि खरपतवार जो है बहुत सारे नाशी जीवों का गढ़ बन जाता है, जिसकी वजह से अगेन हमारी फ़सल को नुकसान हो जाता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका हमें ख्याल रखना है, ये निवारक तरीके हैं जिनका हमें जिनको हमें प्रैक्टिस करना है ताकि हम अपनी फील्ड को बचा सकें इन नाशी जीवों के आक्रमण से। हम बात करेंगे हमारे अगले IPM मेथड की, जो है मैकेनिकल प्रैक्टिसेस, जिसे हम फिज़िकल मेथड भी बोलते हैं, यानी कि यांत्रिक तरीका नाशी जीवों को नियंत्रित करने के लिए। इसमें हम या तो हाथों द्वारा या फिर किसी यंत्र द्वारा नाशी जीवों को नष्ट करेंगे। उदाहरण के तौर पर हमें जो लगता है प्लांट का जो भाग है, अगर वो किसी रोग से ग्रसित हो चुका है या फिर उसमें कोई कीड़ा लग चुका है, तो हम उसे उस पेड़ से अलग करके उसे नष्ट कर देंगे ताकि वो जो बीमारी है या वो जो कीट है वो पूरे जो हमारी फील्ड है उसमें ना फैल सके। इसके अलावा कुछ नाशी जीवों को पकड़ने के लिए पिंजरा लगा सकते हैं, जाल बिछा सकते हैं और हम कुछ जैसे कीड़ों को इकट्ठा करने के लिए हम कुछ ट्रैप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि हम उन्हें इकट्ठा कर सकें और उन्हें हम एक साथ इकट्ठा करके उन्हें नष्ट कर सकें ताकि वो हमारी फील्ड्स को नुकसान ना पहुंचा सके। तो ये कुछ तरीके हैं जो जिन्हें हम Mechanical methods या फिर physical methods of pest control कहते हैं। अब हम बात करते हैं हमारे अगले PEST CONTROL METHOD की, जो है biological pest control method. Biological pest control का मतलब है जैव नियंत्रण, मीन्स नाशी जीवों को नियंत्रित या कंट्रोल करने के लिए उनके प्राकृतिक शत्रुओं का इस्तेमाल करना जैव नियंत्रण कहलाता है। जिन जीवों को हम प्राकृतिक शत्रु के तौर पे इस्तेमाल करते हैं वो नाशी जीवों को या तो खाते हैं या फिर उन्हें बीमार करके उन्हें कंट्रोल कर सकते हैं। जैसा कि अभी आप पिक्चर्स में देख रहे हैं, सबसे पहले इसमें जो पिक्चर है वो बहुत कॉमन है, आपने देखा होगा इसे, इसे लेडी बर्ड बीटल बोलते हैं। ये फार्मर फ्रेंडली एक इंसेक्ट है जो कि as a bio control agent काम करता है और जो नाशी जीव है उन्हें ये खा जाता है। इसके अलावा आप पिक्चर्स में देख रहे हैं स्पाइडर और एक वैस्प है जिसने एग्स दिए हुए हैं किसी लार्वा के ऊपर और वो एग्स जैसे ही फूटेंगे वो इस लार्वा को खा जाएंगे। इसके अलावा नीचे आप देख रहे हैं एक ड्रैगन फ्लाई जो एक बायो कंट्रोल एजेंट की तरह काम करता है। हमारे इर्द गिर्द ऐसे बहुत सारे इंसेक्ट हैं जिसे हम as a bio control agent use कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इसमें बहुत सारे इंसेक्ट्स के नाम हैं और इंसेक्ट्स के अलावा इसमें कुछ फंजाई हैं जिनके हमने नाम लिखे हैं जो कि बायो कंट्रोल एजेंट की तरह काम करते हैं।
तो अब हम बात करते हैं हमारे अगले PEST CONTROL METHOD की, जो है CHEMICAL CONTROL METHOD, यानी कि नाशी जीवों को नियंत्रित करने का रासायनिक तरीका। अभी तक IPM के अंडर हमने PEST को कंट्रोल करने के जो जो मेथड्स देखे वो सारे एनवायरमेंटल फ्रेंडली मेथड्स थे, जबकि जो ये CHEMICAL METHOD है, रासायनिक नियंत्रण का जो ये तरीका है, ये काफ़ी ज़्यादा एनवायरनमेंट को जो है नुकसान पहुंचाता है। इसीलिए इसे हम लास्ट ऑप्शन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं नाशी जीवों को नियंत्रित करने के लिए, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि हम एक्सेसिव इन केमिकल्स का इस्तेमाल कर लेते हैं, जिसकी वजह से एनवायरमेंटल पोल्यूशन होता है। मेथड का इस्तेमाल हमें तभी करना चाहिए जब हमारे जो पहले वाले मेथड्स हैं, यानी कि कल्चरल मेथड, PHYSICAL METHOD और BIOLOGICAL METHOD, वो सक्सेसफुल ना हो और जो हमारे नाशी जीव हैं उनकी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है कि वो हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं। इस वक्त आप स्क्रीन पर कुछ पेस्टिसाइड्स के नाम देख रहे हैं, जैसे malathion, dimethoate, copper oxychloride, thiram, two four D. ये कुछ पेस्टिसाइड्स हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं नाशी जीवों को नियंत्रित करने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और मेरा मकसद पूरा हुआ हो वीडियो बनाने का। Thank you so much video में बने रहने के लिए। Please like and share the video. Thank you so much.